हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे डायबिटीज़ के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे डायबिटीज़ की मेडिसिन्स के बारे में और डायबिटीज़ के कारण के बारे में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम जानेंगे हेल्थी सिचुएशन क्या होती है, डायबिटीज़ टाइप वन क्या होता है और डायबिटीज़ टाइप टू क्या होता है। हेल्दी सिचुएशन में हमारा जो पेनक्रियाज होता है वहाँ से देखिए इंसुलिन निकलता है। अब ये इंसुलिन इंसुलिन रिसेप्टर से बाइंड हो जाता है। अब जैसे ये इंसुलिन रिसेप्टर से बाइंड हो जाता है तो ब्लड में जो ग्लूकोज होता है वो ग्लट फोर की हेल्प से सेल के अंदर देखिए एंटर हो जाता है। जबकि टाइप वन डायबिटीज़ के केस में पेनक्रियाज से इंसुलिन बनना बंद हो जाता है या कम मात्रा में इंसुलिन यहाँ पर बन पाता है। अब जैसे ही देखिए यहाँ पर या तो इंसुलिन नहीं बनेगा या कम मात्रा में इंसुलिन बनेगा। अब यहाँ पर इंसुलिन इंसुलिन रिसेप्टर से बाइंड नहीं हो पाता है, जिसके कारण ब्लड से सेल के अंदर इंसुलिन एंटर नहीं हो पाता है। अब इस केस में ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा जो है बढ़ जाती है। और डायबिटीज़ टाइप टू के केस में क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर देखिए पेनक्रियास इंसुलिन बनाती है, लेकिन ये इंसुलिन इंसुलिन रिसेप्टर से बाइंड नहीं हो पाता है। अब जैसे ही देखिए इंसुलिन इंसुलिन रिसेप्टर से बाइंड नहीं हो पाता है तो ब्लड का जो ग्लूकोज है वो सेल के अंदर यहाँ पर भी एंटर नहीं हो पाता है। तो इस केस में भी ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है। यहाँ पर हम जानेंगे टाइप टू डायबिटीज़ मेलाइटिस की मेडिसिन्स के बारे में। यहाँ पर कौन-कौन सी मेडिसिन्स का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर ग्लाइसिनॉर्म एम एट्टी, जिसमें होती है ग्लिसलाजाइड एट्टी मिलीग्राम और metformin हाइड्रोक्लोराइड जिसकी मात्रा 500 मिलीग्राम होती है, और रिक्लीमेट एक्सआर फोर्ट जिसके अंदर भी ग्लिसलाजाइड और metformin हाइड्रोक्लोराइड होता है। यहाँ पर ग्लिसलाजाइड 60 मिलीग्राम जबकि metformin 1000 मिलीग्राम होता है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है ग्लिमिसेव एम बी ज़ीरो पॉइंट फाइव। इसके अंदर ग्लिमिप्राइड, वोग्लिबोस, metformin हाइड्रोक्लोराइड होता है। नेक्स्ट आती है ग्लिफ्लोजिन ग्रुप क्लास की मेडिसिन, या हम इसको S G L T two inhibitors class की मेडिसिन के नाम से भी जानते हैं। तो ये होती है एम्पाग्लिफ्लोजिन, जो कि मार्केट में जार्डियंस ब्रांड नेम से अवेलेबल होती है। ये मेडिसिन किडनी के थ्रू शुगर को यूरिन से पास कराती है, जिसके कारण ब्लड में जो शुगर लेवल है वो कम हो जाता है। इस मेडिसिन को यूज़ करने से पहले पेशेंट का क्रिएटिनिन लेवल चेक करना होता है। अगर क्रिएटिनिन लेवल 1.5 से कम आता है तब ही देखिए इसका यूज़ करना होता है। अगर क्रिएटिनिन लेवल 1.5 से देखिए ज़्यादा आता है तो इस मेडिसिन को यूज़ नहीं करना होता है।
डायबिटीज़ के केस में अलग अलग पेशेंट की अलग अलग सिचुएशन होती है। किसी में शुगर का लेवल कुछ होता है और किसी में शुगर का लेवल कुछ होता है। तो इसी के कारण इन मेडिसिन को कितना दिन तक देना होता है और कब देना होता है, ये बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी होती है।